Indian Premier League I P L में बुधवार को मुंबई इंडियंस एम आई के कप्तान रोहित शर्मा ने अपने नाम एक बड़ा रिकॉर्ड किया। पंजाब किंग्स के खिलाफ सिर्फ अट्ठाईस रनों की पारी खेलने वाले रोहित ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में अपने दस हज़ार रन पूरे कर लिए। खास बात तो यह रही कि रोहित ने छक्का लगाकर ये रिकॉर्ड बनाया। रोहित शर्मा ऐसा करने वाले सिर्फ दूसरे भारतीय खिलाड़ी हैं। पंजाब किंग्स के खिलाफ रोहित शर्मा ने सत्रह बॉल में अट्ठाईस रनों की पारी खेली। इसमें तीन चौके और दो छक्के शामिल थे। रोहित शर्मा का स्ट्राइक रेट इस दौरान एक सौ चौसठ का रहा। बढ़िया शुरुआत मिलने के बाद एक बार फिर रोहित शर्मा इसे बड़े स्कोर में तब्दील नहीं कर पाए और कगिसो रबाडा की बॉल पर अपना विकेट गंवा बैठे। हालांकि इस छोटी पारी में रोहित शर्मा ने टी ट्वेंटी क्रिकेट में अपने दस हजार रन पूरे कर लिए हैं। विराट कोहली के बाद रोहित शर्मा ही ऐसे भारतीय हैं जिन्होंने टी ट्वेंटी क्रिकेट में ये रिकॉर्ड अपने नाम किया है। इसमें I P L, T twenty international और अन्य सभी मुकाबले शामिल हैं। रोहित शर्मा ने अभी तक तीन सौ चौहत्तर मैच खेले हैं, उसमें उनके नाम दस हजार तीन रन हो गए हैं, जबकि उनसठ फिफ्टी जड़ी है। जी हां, आपको आगे बता दें कि रोहित शर्मा इस I P L में लगातार फेल हो रहे हैं। रोहित को शुरुआत मिल रही है, लेकिन वह उसे बड़े स्कोर में तब्दील नहीं कर पा रहे। मुंबई इंडियंस ने लगातार अपने चार मैच गंवाए हैं, जिसमें रोहित की बुरी फॉर्म भी एक कारण है। Bureau report, I P N.